Hello guys, welcome back to my channel mathematics studies. तो हमारा आज का क्वेश्चन है, if three cot A equal to four, check whether one minus tan square A over one plus tan square A equal to cos square A minus sine square A और नॉट. तो इसमें हमें क्या दिया हुआ है, हमें three cot A equal to four के दिया हुआ है। हमें इसको यूज़ करके कि बताना है कि one minus tan square A over one plus tan square A equal है या नहीं cos square A minus sine square B के। अब हमारे पास है three cot A equal to four, तो हम इसे लिखते हैं three cot A equal to four. तो यहाँ से हमारा आ जाएगा cot A equal to four by three. तो अब हमारा जो टेन होता है वो होता है कोट ए का उल्टा, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे टेन ए इक्वल टू, अब इसका उल्टा हो जाएगा ये थ्री बाई फोर। तो अब हम इसको पुट करेंगे हमारी जो गिवन इक्वेशन है one minus tan square A over one plus tan square A में। तो यहाँ पे लिख लेंगे पुट, हम इसे इक्वेशन वन लिख लेते हैं, put equation one in one minus tan square A over one plus tan square A. तो अब हम अपनी गिवन वैल्यूज़ को पुट करेंगे, one minus three by four square over one plus three by four की स्क्वायर। तो जब हम इसके स्क्वायर को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा वन माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन ओवर वन प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन ओवर फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो हम इसे आगे हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेके इसे सॉल्व कर लेंगे। तो हमारे पास ये आएगा sixteen minus nine over sixteen over sixteen plus nine over sixteen. तो हमारे पास ये आ जाएगा seven over sixteen over twenty five over sixteen. तो अब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो हमारे पास ये आएगा seven by sixteen into sixteen by twenty five. Sixteen sixteen cut हो जाएगा, हमारे पास बचेगा सेवन ओवर ट्वेंटी फाइव। तो हमारे ये सेवन ओवर ट्वेंटी फाइव आएगा, वो लेफ्ट हैंड साइड का आंसर होगा। तो हम लिख लेंगे left hand side equal to seven over twenty five. अब हम इससे इन दोनों की वैल्यूज़ को फाइंड कर लेंगे। अब हमें कोस ए और sin A की वैल्यू चाहिए, हम इनका फॉर्मूला यूज़ करके इसको हम उसकी वैल्यूज़ को फाइंड कर लेंगे। जैसे कि हमारा tan ए क्या होता है, पी बाई बी, तो हम यहाँ पे लिखेंगे tan ए इक्वल टू क्या होता है, पी बाई बी। तो पी हमारे पास क्या हो गया हमारा थ्री और बी हमारे पास हो गया फोर। अब हमें क्या नहीं पता, एच, तो हमें एच को फाइंड कर लेंगे। H square equal to P square plus B square, तो हमारा एच स्क्वायर आ जाएगा, हमारे पी क्या है थ्री स्क्वायर प्लस हमारा बी है फोर फोर स्क्वायर। तो हमारे पास ये आएगा एच स्क्वायर हमारे पास आएगा नाइन प्लस सिक्सटीन, तो ये आएगा ट्वेंटी फाइव। तो हमारे पास ये ट्वेंटी फाइव आ गया, तो हमारी एच की स्क्वायर क्या हो जाएगी ट्वेंटी फाइव, तो हमारा एच आ जाएगा उससे फाइव। तो अब हम इसकी वैल्यूज़ को साइन ए और कोस ए में पुट करेंगे। Sine A equal to P upon H, तो हमारा पी है थ्री ओवर फाइव, तो हमारा कोज ए आ जाएगा, जो कोज ए होता है बी बाई एच, तो हमारे पास बी दिया हुआ है फोर, हम यहाँ पे फोर लिखेंगे ओवर फाइव, तो हमारे पास वैल्यू आ गई। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों वैल्यूज़ को cos square A minus sine square A में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे put the values of sine A and cos A in cos square A minus sine square A. तो हम वैल्यूज़ को पुट करेंगे four over five square minus three over five square, तो हमारा यहाँ जाएगा four four sixteen over twenty five minus nine over twenty five. तो हम इस क्या करेंगे, एलसीएम लेके सॉल्व कर लेंगे। Twenty five sixteen minus nine, तो हमारा क्या आ जाएगा सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। तो हमारा ये सिमिलर आया है उसके, जैसे हमारे यहाँ पे भी सेवन ओवर ट्वेंटी फाइव आया था। तो हम यहाँ पे लिखेंगे left hand side equal to right hand side. So ये हमारा हो जाएगा आंसर, तो क्योंकि हमारी दोनों साइड्स इक्वल आ गई। Like, comment and share my video, subscribe my channel. Thank you so much.